दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम आज की बात के साथ मैं Urmilesh. Congress नेता राहुल गांधी की Bharat Jodo Yatra उत्तर प्रदेश में है। बागपत से आज सुबह शुरू हुई है। 110वां दिन है यात्रा का। लगभग 3000 के आसपास किलोमीटर, 3000 किलोमीटर के आसपास डिस्टेंस वो पूरी कर चुकी है। 110वें दिन पदयात्रा के होने के बाद वो उत्तर प्रदेश के शामली से गुजरेगी और फिर हरियाणा से पंजाब, पंजाब के बाद हिमाचल और इस तरह से जम्मू कश्मीर में दाखिल होगी। फिर पदयात्रा का समापन जम्मू कश्मीर में ही होगा। लेकिन मैं एक चीज देख रहा हूं कि इस पदयात्रा के परवान चढ़ने के साथ भारतीय जनता पार्टी के जितने बड़े नेता, प्रवक्ता, उसके सोशल मीडिया हैंडल करने वाले लोग अपने बयानों में, टेलीविजन पर, अखबारों में या अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे उन्होंने राहुल गांधी को पप्पू कहना छोड़ दिया है। ये एक बड़ी बात जो मैं देख रहा हूं। मैं पिछले 10-15 दिन का लगातार सोशल मीडिया उनके अकाउंट खंगाल रहा था, मैं उनके ट्वीट देख रहा था, उनके Facebook पर टिप्पणियां देख रहा था और यहां तक कि टेलीविजन पर दिए गए बयानों को भी देख रहा था। बहुत चपल जो लोग हैं, बहुत जो तेज और मुखर बोलने वाले भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता हैं, जो अक्सर राहुल गांधी पर खूब अटैक करते रहते हैं, उन्होंने भी उनको पप्पू कहना छोड़ दिया है। तो ये एक बड़ी घटना है, इसमें कोई दो राय नहीं। इसका मतलब कि भारतीय जनता पार्टी का एक बड़ा जो जुमला था राहुल गांधी के खिलाफ, वो बेअसर हो गया है इस पदयात्रा से। और भी बहुत सारी चीजें हुई हैं, उनका जिक्र हम कभी और करेंगे। लेकिन हमारा दोस्तों आज के एपिसोड में ये एक सवाल है और उस पर मैं चर्चा करना चाहता हूं कि भारतीय जनता पार्टी ने तो वो जुमला छोड़ दिया है, लेकिन Congress पार्टी को जिन लोगों ने पिछले तीस सालों में उसको छोड़ा था, उसको साथ देना छोड़ा था उसका, क्या वो लोग राहुल गांधी की इस पदयात्रा के समापन के बाद क्या वाकई Congress पार्टी से जुड़ जाएंगे? क्या Congress पार्टी उत्तर प्रदेश से लेकर Madhya Pradesh, महाराष्ट्र और अन्य कई राज्यों का नाम मैं ले सकता हूं, क्या वो क्या वो वहां पर फिर से अपना पुराना वो गौरव हासिल कर लेगी जो खत्म हो चुका है उसका जनाधार?
तो क्या ये भारतीय जनता पार्टी ने उनके बारे में अपने कुछ विचार छोड़े हैं? लेकिन जिन लोगों ने उसको छोड़ा था, जो उनकी सोशल कॉन्स्टिट्यूएंसीज थी, क्या वो वाकई उनसे जुड़ने जा रही हैं? क्या भारत, क्या ये Bharat Jodo Yatra ने ऐसा कुछ चमत्कार किया है, या ये एक इवेंट है जो जिस वक्त चल रहा है उस वक्त चमक पैदा कर रहा है, लेकिन बाद में इसकी चमक धुंधली पड़ जाएगी, क्योंकि Congress के पास संगठन नहीं है, Congress के पास स्ट्रेटेजिक ढंग से काम करने का एक स्किल जो होता है स्ट्रेटेजिक ढंग से, वो नहीं है। उसके पास ऐसे लीडर्स नहीं हैं हिंदी प्रांतों में, खासकर जहां पर Congress बहुत मजबूत हुआ करती थी, जिनके बूते उसकी सरकार बना करती थी दक्षिण के अलावा उत्तर भारत में, क्या वो वाकई कोई चमत्कार कर पाएगी? ये बुनियादी सवाल आज का हमारा है। तो दोस्तों, अगर हम देखते हैं तो जहां Congress हाल के वर्षों में लगभग गोल रही है, I mean बहुत कमजोर स्थिति में रही है, और एक जमाने में Congress का इन राज्यों में जबरदस्त बोलबाला था, इनके बल पर उसके पास प्रचंड बहुमत आया करता था पार्लियामेंट में। तो वो कौन से राज्य हैं दोस्तों? वो राज्य है उत्तर प्रदेश, वो राज्य है Madhya Pradesh, वो राज्य है बंगाल, वो राज्य है आंध्र, और उसका विभा-, विभाजित अब हो गया तो वो तेलंगाना भी है, Assam, Karnataka, ये जो कुछ राज्य हैं वो बहुत महत्वपूर्ण हैं। इसमें महाराष्ट्र भी आप जोड़ लीजिए, ये बहुत महत्वपूर्ण राज्य हैं। लेकिन हाल के कुछ वर्षों में Congress पार्टी इन राज्यों में लगभग गोल हो गई। Bihar का तो मैं इसलिए जिक्र नहीं कर रहा हूं क्योंकि वहां पर सत्ता में तो है Congress पार्टी, लेकिन गठबंधन में तीसरे नंबर पर है, यानी वहां पर आरजेडी, जेडीयू के बाद Congress पार्टी है। तो उस राज्य में Congress के विस्तार की संभावनाएं फिलहाल नहीं दिखाई देती हैं, लेकिन जहां पर दिखाई देती हैं, क्या Congress वहां पर वाकई विस्तार कर पाएगी? अब जैसे उत्तर प्रदेश का ही उदाहरण मैं लूं, उत्तर प्रदेश में लोकसभा की 80 सीटें आती हैं और इन 80 सीटों में 2019 के पार्लियामेंट्री इलेक्शन में Congress पार्टी को सिर्फ एक सीट मिली, 80 में एक, और वो किसकी सीट थी? रायबरेली में श्रीमती Sonia Gandhi की सीट। यहां तक कि राहुल गांधी भी चुनाव हार गए, सब चुनाव हार गए, जितने पार्टी के बड़े-बड़े दिग्गज खड़े थे सारे के सारे हार गए। तो क्या Congress पार्टी उत्तर प्रदेश में कोई चमत्कार करेगी इस रा-, इस यात्रा से? राहुल गांधी सिर्फ 3 जगह जा रहे हैं उत्तर प्रदेश में, और भी पश्चिम के तीनों इलाके हैं। अगर वो चाहते और Congress पार्टी के जो स्ट्रेटजिस्ट हैं उन्होंने इस तरह की स्ट्रेटजी बनाई होती इस यात्रा की, तो जिस वक्त वो हरियाणा वगैरह में और राजस्थान वगैरह में घूम रहे थे पहले, उधर से वो एक तरह से बुंदेलखंड की तरह प्रवेश कर सकते थे और कई जिलों से होते हुए उत्तर प्रदेश के कम से कम मैंने गिना पच्चीस, बीस, पच्चीस जिलों को घूमते हुए वो फिर से चले जाते पंजाब की तरफ और हरियाणा होते हुए और जम्मू कश्मीर में दाखिल होते। लेकिन वो स्ट्रेटजी नहीं बनाई गई। क्यों नहीं बनाई गई ये तो वही जाने। लेकिन उत्तर प्रदेश में आज भी सबसे बड़ी बात यह है कि जो सोशल कॉन्स्टिट्यूएंसीज Congress पार्टी की थी, सोशल कॉन्स्टिट्यूएंसी, सामाजिक आधार, वो भारतीय जनता पार्टी की तरफ खिसक चुका है। और जो दूसरा एक सोशल बेस उनका था, ए, एक हिस्सा उसका, वो समाजवादी पार्टी की तरफ से तरफ है, बीएसपी की तरफ दलित चला गया था, लेकिन दलित की वापसी हो रही है। बहुजन समाज पार्टी का दलित का दलित जनाधार काफी हद तक BJP की तरफ जा रहा है, एक हिस्सा, काफी हद तक तो नहीं, एक हिस्सा निश्चित रूप से गया है पश्चिम उत्तर प्रदेश में भी और सेंट्रल उत्तर प्रदेश में भी। लेकिन जहां तक माइनॉरिटी कम्युनिटी का सवाल है, वो काफी हद तक समाजवादी पार्टी के पास है। और जो सबसे बड़ा जनाधार Congress पार्टी का उत्तर प्रदेश में था, जिसके बल पर जिसके बल पर सारे अन्य जो समुदाय थे वो उसकी तरफ आकृष्ट हो जाते थे, क्योंकि उनको लगता था कि ये बड़ा तबका है। और सच पूछिए तो उत्तर प्रदेश में अपर कास्ट जिसे कहते हैं, वो ओपिनियन मेकर रहा है। ओपिनियन मेकर होने के कारण वो अन्य समाजों को भी, अन्य समुदायों को भी इकट्ठा कर लेता रहा है। और वो अपर कास्ट आज की तारीख में भारतीय जनता पार्टी के साथ आंख मूंद कर साथ है, आंख मूंद कर। हम एक्सेप्शंस की बात नहीं कर रहे हैं और बहुत छोटी सी एक छोटे से हिस्से की बात नहीं कर रहे हैं जिसका मोहभंग BJP से हुआ है और वो Congress की तरफ या समाजवादी पार्टी की तरफ अपना मुखातिब है। लेकिन जो बड़ा जनाधार उत्तर प्रदेश में अपर कास्ट का है वो आज भी भाजपा के पास है। क्या राहुल गांधी की पदयात्रा अपर कास्ट में सेंध लगा पाएगी? क्या वो दलितों का दिल अपनी तरफ खींच पाएगी? क्या वो माइनॉरिटी कम्युनिटी में ये भरोसा दे पाएगी कि उसको वोट देने से BJP परास्त होगी, BJP कमजोर होगी? क्योंकि जद्दोजहद जो असल है, जिसकी वजह से Akhilesh Yadav और जयंत चौधरी राहुल की पदयात्रा को बौद्धिक तौर पे या वैचारिक तौर पे समर्थन देते हुए भी शामिल नहीं हो पा रहे हैं या शामिल होने का फैसला उन्होंने नहीं किया, वो क्या है? असल जद्दोजहद होगी माइनॉरिटी कम्युनिटी के वोट उत्तर प्रदेश में किसके साथ जाएं। और Akhilesh Yadav और जयंत चौधरी की जो जोड़ी है, जिनका गठबंधन है, वो चाहेंगे कि Congress के साथ बिरादराना रिश्ता भले रहे, एक भाईचारा भले रहे, लेकिन Congress को हरगिज माइनॉरिटी वोट न जाए। उत्तर प्रदेश में वो ये साबित करें कि भाजपा को हराने की क्षमता असेंबली और लोकसभा में सिर्फ और सिर्फ उनके पास है। तो क्या राहुल गांधी इस जंग में, इस, इस परसेप्शन की लड़ाई में, क्या वो Akhilesh Yadav और जयंत चौधरी पर भारी पड़ेंगे या नहीं? बड़ा प्रश्न है और इस प्रश्न को मैं प्रश्न के तौर पे ही छोड़कर आगे बढ़ता हूं। दोस्तों, बंगाल बयालीस सीटों वाला प्रदेश, लेकिन Congress पार्टी बहुत बुरी स्थिति में है, बेहद खराब स्थिति में है। और वहां टीएमसी मजबूत ही नहीं है, बल्कि वो फिर से अपने, अपनी सीटों, जो उसकी लोकसभा सीटें हैं उसमें इजाफा करने की तैयारी कर रही है। मुझे Congress का ऐसा बंगाल में कम से कम ऐसा कोई सूरत हाल नज़र नहीं आता जिससे हम माने कि बंगाल में उसकी वापसी हो जाएगी। इसके अलावा दोस्तों महाराष्ट्र है, महाराष्ट्र में 48 सीटें हैं और यूपीए को पिछली बार 5 सीटें मिली थीं, जिसमें एनसीपी की सीटें ज़्यादा थीं और Congress को एक सीट मिली थी। इतने बड़े प्रदेश में महाराष्ट्र, लेकिन Congress की एक सीट, जहां पर Congress के मुख्यमंत्री आज़ादी के बाद से लगातार बनते रहे। तो Congress ने अगर देखा जाए सामाजिक आधार के स्तर पर तो कोई बहुत बड़ा चमत्कार महाराष्ट्र में नहीं दिखाया है। महाराष्ट्र से गुजरी है पदयात्रा, हो सकता है इसका कोई फायदा मिले, लेकिन चमत्कारिक कोई फायदा मिलेगा ऐसा फिलहाल नहीं लगता, क्योंकि एनसीपी भी है जो एक सहयोगी दल है जिसका बड़ा हिस्सा उसके पास है, और Congress का, Congress के ही लोग एनसीपी में चले गए और आज भी Congress एनसीपी के मुकाबले Congress छोटा दल है, खासकर लोकसभा में अगर आप देखें। लेकिन शिवसेना का जो उद्धव ठाकरे ग्रुप है, जो कभी Congress का सहयोगी नहीं था, वो Congress के साथ है। तो अलायंस अगर बनता है तो सीटें सब में विभाजित होंगी, ऐसे में Congress के पास हिस्सा बहुत छोटा आएगा। तो Congress को महाराष्ट्र में कोई चमत्कारिक गेन मिलेगा फिलहाल ऐसा नहीं लगता। अब आइए आप Karnataka, जी हाँ, Karnataka एक ऐसा प्रदेश है जहां पर Congress गेन कर सकती है, क्योंकि असेंबली इलेक्शन पहले होगा, लोकसभा उसके बाद होगा। असेंबली इलेक्शन में अगर Congress ने Siddaramaiah और डीके शिवकुमार की आपसी रंजिश को ख़त्म करके चुनाव लड़ा तो चुनाव वो जीत सकती है, और अगर चुनाव जीत सकती है तो लोकसभा के पैटर्न पर भी काफ़ी असर पड़ेगा। लेकिन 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 बना रहेगा चुनाव के नतीजे तक कि क्या स्थिति बनती है Karnataka में। पर यह बात निश्चित है कि पिछले 2019 के लोकसभा चुनाव के मुकाबले Congress वहां बहुत बेहतर करेगी, क्योंकि जो Karnataka में Congress की पिछली बार की जो परफॉर्मेंस है वो बहुत बुरी, उसे कुछ भी नहीं मिला। और अगर देखा जाए Assam में 14 सीटें हैं, Congress को 3 सीट मिली थी और BJP 9 सीट। Assam वो प्रदेश था जहां Congress की बयार बहती थी, लेकिन Congress वहां भी बुरी स्थिति में है। तेलंगाना और आंध्र का अगर ले लें, 25 सीट आंध्र के पास है, तेलंगाना के पास 17 सीट है। लेकिन इन दोनों राज्यों में अगर देखा जाए तो वाईएसआर Congress को आंध्र में 22 सीट मिली थी, Congress को जीरो जीरो, टीडीपी को 3 सीट मिली थी, BJP को 0। तो ऐसी स्थिति में हम मान सकते हैं कि Andhra Pradesh में भी Congress तब तक बड़ी ताकत नहीं बनेगी जब तक वाईएसआर Congress को वो फिर से अपने खेमे में न लाए, लाए अपने साथ शामिल न करे। तो ये कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं। और दोस्तों पिछले चुनाव में उसको तिरपन सीटें टोटल लोकसभा की मिली थी और उसने यहाँ पर अट्ठारह राज्यों में और यूनियन टेरिटरी यानी केंद्र शासित क्षेत्र में ये सीटें उसकी फैली हुई थी, तिरपन सीटें।
लेकिन देश के 17 राज्यों और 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 यूनियन टेरिटरी यानी केंद्र शासित क्षेत्र में उसका खाता भी नहीं खुला था, खाता भी नहीं खुला था। तो अभी की स्थिति अगर देखा जाए तो Congress पार्टी ने जिन राज्यों में बेहतर परफॉर्म किया था 2019 में, हमें इसको भी देखना पड़ेगा। और जहां कई राज्यों में पदयात्रा गुजरी है उसमें केरल एक राज्य था। केरल में 20 सीटें हैं लोकसभा की, Congress को 15 मिल गई थी और पंजाब में 8 सीट पाई थी, कुल मिलाकर के वहां पर 13 सीटें हैं। तमिलनाडु में भी 8 सीट मिली थी और उसके कारण, उसका कारण था अलायंस, अलायंस का होना डीएमके के साथ। तो दोस्तों ये केरल, तमिलनाडु और पंजाब ये तीन ऐसे राज्य हैं जहां उसको, आ, उसकी परफॉर्मेंस बेहतर थी, लेकिन यकीनन अगर तमिलनाडु को छोड़ दिया जाए तो इस बार केरल और पंजाब दोनों में उसकी परफॉर्मेंस पहले के मुकाबले मैं नहीं समझता कि बेहतर होगी, क्योंकि स्थितियां वहां पर जो हैं वो प्रतिकूल दिखाई दे रही हैं। इसीलिए शायद Rahul Gandhi ने केरल जैसे छोटे राज्य में 18 दिन लगातार पदयात्रा की है। हो सकता है कि चूंकि वो स्वयं वायनाड से एमपी हैं, वह उत्तर प्रदेश से हार गए तो उसका कोई फायदा मिले, मैं नहीं जानता। लेकिन केरल में स्थितियां Congress के उतनी फेवरेबल नहीं है जितनी लेफ्ट फ्रंट की वापसी का वो संकेत कर रही हैं। तो ये स्थिति कुल मिलाकर राष्ट्रीय स्तर पर Congress के समक्ष बनती है। तो दोस्तों अब देखना यह है कि क्या Congress पार्टी और राहुल गांधी जो सोशल कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं, जो सामाजिक आधार उनका है, क्या अपर कास्ट इस पदयात्रा से हिंदी हार्टलैंड का, साउथ में बेस अलग है, साउथ और नॉर्थ में बिल्कुल डिवीजन है, चाहे Congress पार्टी हो या कोई भी पार्टी, वहां पर जो पिछड़ा वर्ग है और जो दलित समाज है वो Congress पार्टी की तरफ मुखातिब रहा है। लेकिन नॉर्थ में अपर कास्ट, माइनॉरिटी और दलित ही Congress के सबसे बड़े सहयोगी या समर्थक आधार रहे हैं। क्या Congress पार्टी नॉर्थ में और यहां तक कि मध्य भारत में भी अगर छत्तीसगढ़ को छोड़ दिया जाए तो कोई ऐसा प्रदेश नहीं है जहां उसकी इतनी बड़ी ताकत हो कि वो अपने बल पर लोकसभा में अच्छी सीटें जीत पाए। कोई ऐसा स्टेट फिलहाल नजर नहीं आता। तो ऐसी स्थिति में क्या मध्य भारत में, Madhya Pradesh की बात मैं कर रहा हूं, क्या वो स्थितियां अपनी सुधारेगी? क्या राजस्थान में जहां उसकी मौजूदा सरकार है वहां भी लोकसभा में बेहतर परफॉर्म करेगी? और क्या जो हिंदी हार्टलैंड का सबसे बड़ा प्रदेश है उत्तर का, उत्तर प्रदेश, क्या अपर कास्ट, क्या दलित, क्या माइनॉरिटीज में वो वाकई इतना लोगों, इत, इतने लोगों को आकर्षित कर लेगी कि लोग दूसरी पार्टियों को भूल जाएं BJP के मुकाबले और उसको अपना समर्थन दे दें? तो दोस्तों ये बड़े यक्ष प्रश्न हैं। और मैं आपको बताऊं कि पिछली बार 421 सीटों पर Congress पार्टी लड़ी थी, 421 सीटों पर। अब देखना है कि इस बार अगर एक विपक्षी एकता मजबूत होकर सामने आती है तो कितनी सीटों पर लड़ती है। Congress के नेता कह चुके हैं कि 200 सीट पर लड़ने वाली Congress नहीं है, यानी ज़्यादा सीटें उसको चाहिए। तो असल यक्ष प्रश्न यही है कि जो गुडविल एक पैदा हुआ है इस पदयात्रा से, राहुल गांधी की इमेज जो बिल्ड हुई है, Congress जो एक सक्रियता सक्रियता की तरफ बढ़ी है, क्या उसका फायदा राजनीतिक तौर पे यानी चुनावी तौर पे उसको होगा या नहीं होगा, इसको लेकर सवाल अब भी बरकरार हैं। तो आज इतना ही, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।